सो ये डिवाइस realme 7i है और ये फ़ोन बहुत ही ज़्यादा हैंग करता है, ठीक है। इसमें बहुत सारा स्टोरेज फुल हो चुका है, चार जी बी रैम है और बस चौंसठ जी बी इसका इंटरनल है, जिसमें फ़ोन फुल होने के कारण बहुत हैंग करता है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस फ़ोन को फॉर्मेट करेंगे। फॉर्मेट करने में क्या होगा, इस फ़ोन के जितने भी डाटा होंगे, जितने भी कैश मेमोरी होगा, वो सारा डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये फ़ोन बहुत नीट एंड क्लीन हो जाएगा। उससे क्या होगा, फ़ोन जो है ना पहले की तरह काफ़ी अच्छा चलेगा, यानी कि स्मूथ चलेगा, ठीक है। तो अगर आपके फ़ोन के अंदर कोई आपका पर्सनल कोई बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी डाटा है तो उसको ट्रांसफ़र कर लेना किसी दूसरे फ़ोन में, ठीक है, क्योंकि आपका सारा डाटा डिलीट हो जाएगा। तो फॉर्मेट करने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग में आना है, ठीक है। सेटिंग में आ जाओगे। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आना है आपको एडिशनल सेटिंग के अंदर, ठीक है। इस तरीके से एडिशनल सेटिंग में आना है आपको। एडिशनल सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है, बैकअप एंड रीसेट में आना है, ठीक है। बैकअप एंड रीसेट में आने के बाद आपको यहाँ क्लिक करना है, erase all data factory reset पे, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद इरेज ऑल डाटा पे क्लिक करना, ठीक है, एंड इरेज ऑल डाटा पे फिर से क्लिक कर देना, ठीक है, फिर से क्लिक कर देना। बस इतना करोगे, फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होके ऑन होगा। यहाँ पे आपको कोई छेड़खानी नहीं करना है, जस्ट वेट करते हैं, एक से दो मिनट के अंदर ये फ़ोन ऑन हो जाएगा। इसके बाद सिंपल सेटअप कंप्लीट करना है। दो से तीन मिनट वेट करने के बाद आपको ऐसा यूजर इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर नेक्स्ट करना है, ठीक है। नेक्स्ट करने के बाद एग्रीमेंट को एक्सेप्ट करके फिर से नेक्स्ट करना है, फिर से नेक्स्ट करना है। देन इसके बाद यहाँ से फिर से स्किप बटन पर क्लिक करना है, ठीक है। स्किप करना है, एग्जिट करते हैं, स्किप करते हैं, यहाँ पे फिर से स्किप करते हैं, ऊपर स्क्रॉल करके एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे लेटर पे क्लिक करेंगे, फिर से लेटर पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, जस्ट थोड़ा देर वेट करेंगे, ठीक है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। सो फाइनली आपका जो है ना phone factory data reset complete हो चुका है। वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching guys. जय हिंद, जय भारत।